बच्चों, आज आप मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग दो का पाठ चार कठपुतली नामक कविता पढ़ रहे हैं। बच्चों, यह कविता आप मेरे साथ पिछले भागों में पढ़ चुके हैं। पाठ के इस भाग में आज आप मेरे साथ अभ्यास प्रश्न हल करने वाले हैं। अभ्यास प्रश्न जो कि आपकी कविता पर ही आधारित है। तो बच्चों, देखते हैं हमारे प्रश्न क्या हैं। बच्चों, हमारा पहला प्रश्न कविता से है। अब हम देखते हैं प्रश्न क्या है। कठपुतली को गुस्सा क्यों आया? बच्चों, आपने कविता बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ी है, आपको समझ में आया होगा कि कठपुतली क्यों क्रोधित होती है, कठपुतली को क्यों गुस्सा आता है। तो बच्चों, यही कारण आपको अपनी इस प्रश्न में लिखना है। कठपुतली को गुस्सा इसलिए आया क्योंकि सदैव दूसरों के इशारों पर नाचना पड़ता है और वह लंबे अरसे से धागे में बंधी हुई है। वह अपने पाँव पर खड़ी होकर आत्मनिर्भर बनना चाहती है। धागे में बंधना उसे पराधीनता लगता है, इसलिए उसे गुस्सा आता है। हाँ बच्चों, कठपुतली को इशारों पर नचाया जाता है, हाथ में धागों से नचाया जाता है, तो इससे कठपुतली को पराधीनता लगती है। कठपुतली अब आत्मनिर्भर बनना चाहती है, अपने पैरों पर खड़ी होना चाहती है, इसलिए उसे गुस्सा आता है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। कठपुतली को अपने पाँव पर खड़ी होने की इच्छा है, लेकिन वह क्यों नहीं खड़ी होती? बच्चों, आपने कविता में ध्यान से पढ़ा कि कठपुतली अपने पैरों पर खड़े होना चाहती है, आत्मनिर्भर बनना चाहती है, लेकिन वह अपने पाँव पर क्यों खड़ी नहीं होती, यह आपको इस प्रश्न के उत्तर में बताना है। देखिए, कठपुतली स्वतंत्र होकर अपने पाँव पर खड़ी होना चाहती है, लेकिन खड़ी नहीं होती, क्योंकि जब उस पर सभी कठपुतलियों की स्वतंत्रता की जिम्मेदारी आती है तो वह डर जाती है। उसे ऐसा लगता है कि कहीं उसका उठाया गया कदम सबको मुश्किल में ना डाल दे। यानी कि जब सबकी बात आती है, सबकी जिम्मेदारी की बात आती है, तो वह डर जाती है। उसे ऐसा लगता है कि उसने जो ये स्वतंत्र होने का फैसला लिया है या स्वतंत्र होने के लिए जो वो कदम उठाएगी, उसके साथ जो और कठपुतलियाँ हैं इससे उनका नुकसान ना हो जाए और सारी की सारी कठपुतलियाँ किसी मुश्किल में ना पड़ जाए। बच्चों, चलते हैं अगले प्रश्न में, देखते हैं क्या है। पहली कठपुतली की बात दूसरी कठपुतलियों को क्यों अच्छी लगी? बच्चों, आपने कविता बहुत ही ध्यान से पढ़ी है। पहली कठपुतली की कौन सी बात अच्छी लगी? पहली कठपुतली की वह बात अच्छी लगी कि वह इन तारों को तोड़ देना चाहती है, यानी कि वह स्वतंत्र होना चाहती है। तो बच्चों, उसकी यह बात दूसरी कठपुतलियों को क्यों अच्छी लगी, आपको यह इस प्रश्न के उत्तर में बताना है। तो बच्चों, यह बात देखते हैं, पहली कठपुतली की बात दूसरी कठपुतलियों को बहुत अच्छी लगी क्योंकि बेबी स्वतंत्र होना चाहती थी और अपने पाँव पर खड़ी होना चाहती थी। वे अपनी मनमर्जी के अनुसार चलना चाहती थी। पराधीन रहना किसी को पसंद नहीं। यही कारण था कि वह पहली कठपुतली की बात से सहमत थी। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखते हैं अगले प्रश्न में क्या है। पहली कठपुतली ने स्वयं कहा कि ये धागे क्यों हैं मेरे आगे पीछे, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँव पर छोड़ दो। तो वह फिर क्यों चिंतित हुई? ये कैसी इच्छा मेरे मन में जागी? नीचे दिए गए वाक्यों की सहायता से अपने विचार व्यक्त कीजिए। तो बच्चों, जब पहली कठपुतली थी वह कविता की शुरुआत में क्या कहती है कि ये जो धागे मेरे आगे पीछे घूम रहे हैं ये क्यों हैं, इन्हें तोड़ दो, मुझे मेरे पाँव पर छोड़ दो। लेकिन अंत में वह चिंतित हो जाती है और चिंता करते हुए क्या कहती है, ये कैसी इच्छा मेरे मन में जगी। तो बच्चों, आपको इस प्रश्न में क्या करना है, यहाँ पर कुछ वाक्य दिए गए हैं, उन वाक्यों की सहायता से विचार व्यक्त करना है। विचार व्यक्त करना है यानी कि यह बताना है कि आखिर में कठपुतली को चिंता क्यों होती है। तो देखिए वाक्य कौन-कौन से हैं। क्यों हुई? क्योंकि उसे दूसरी कठपुतलियों की जिम्मेदारी महसूस होने लगी, उसे शीघ्र स्वतंत्र होने की चिंता होने लगी। वह स्वतंत्रता की इच्छा को साकार करने और स्वतंत्रता को हमेशा बनाए रखने के उपाय सोचने लगी। वह डर गई क्योंकि उसकी उम्र कम थी। तो बच्चों, आपको अपने विचार व्यक्त करके बताना है कि उसे चिंता क्यों होने लगी। तो बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा। पहली कठपुतली गुलामी का जीवन जीते जीते दुखी हो चुकी थी। धागों में बंधी कठपुतलियां दूसरों के इशारों पर नाचना ही अपना जीवन मानती हैं, लेकिन एक बार कठपुतली ने विद्रोह कर दिया। उसके मन में शीघ्र ही स्वतंत्र होने की लालसा जागृत हुई। अतः उसने आज़ादी के लिए अपनी इच्छा जताई, लेकिन सारी कठपुतलियां उसके हाँ में हाँ मिलाने लगी और उनके नेतृत्व में विद्रोह करने के लिए तैयार होने लगी। लेकिन जब उसे अपने ऊपर दूसरी कठपुतलियों की जिम्मेदारी का एहसास हुआ तो वह डर गई। उसे ऐसा लगने लगा न जाने स्वतंत्रता का जीवन भी कैसा होगा। यही कारण था कि कठपुतली चिंतित होकर अपने फैसले के विषय में सोचने लगी। बच्चों, जब भी हम कोई नया काम करना चाहते हैं तो हमारे मन में बहुत सारे विचार आते हैं। हम उसके परिणाम के बारे में भी सोचते हैं, उसके बाद क्या होगा, ऐसे बहुत सारे विचार हमारे मन में आते रहते हैं।
ऐसे ही जो पहली कठपुतली थी, जब उसने स्वतंत्र होने के बारे में सोचा तो उसने, उसके मन में स्वतंत्र होने के साथ साथ बहुत सारे विचार आने लगे कि स्वतंत्र होने के बाद ये सारी कठपुतलियों का जीवन कैसा होगा, कहीं ऐसा ना हो कि मेरे कारण ये सारी की सारी कठपुतलियाँ किसी अन्य समस्या में ना फंस जाए। देखिए, अगला प्रश्न है कविता से आगे से। देखिए क्या है, बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए। इस पंक्ति का अर्थ और क्या हो सकता है? अगले प्रश्न में दिए हुए वाक्यों की सहायता से सोचिए और अर्थ लिखिए। बच्चों, ये जो पंक्ति है बहुत दिन हुए अपने मन के छंद छुए, आपको इस पंक्ति का अन्य अर्थ भी बताना है। आपके मन के अनुसार इस पंक्ति का क्या अर्थ हो सकता है और इसका अर्थ बताने के लिए आप इन वाक्यों की सहायता ले सकते हैं। तो देखते हैं हमारे वाक्य कौन-कौन से हैं। बहुत दिन हो गए मन में कोई उमंग नहीं आई। बहुत दिन हो गए मन के भीतर कविता सी कोई बात नहीं उठी जिसमें छंद हो लय हो। बहुत दिन हो गए गाने गुनगुनाने का मन नहीं हुआ। बहुत दिन हो गए मन का दुख दूर नहीं हुआ, न मन में खुशी आई। बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर हम इस तरह से देंगे। देखिए, बहुत दिन हुए हमें अपने मन के छंद छुए, इसका यह अर्थ है कि बहुत दिन हो गए मन का दुख दूर नहीं हुआ और न मन में खुशी आई। अर्थात कठपुतलियाँ परतंत्रता से अत्यधिक दुखी हैं, उन्हें ऐसा लगता है जैसे अपने मन की चाह को जान ही नहीं पाती। पहली कठपुतली के कहने से उनके मन में आज़ादी की उमंग जागी। अगला प्रश्न देखिए, नीचे दो स्वतंत्रता आंदोलनों के वर्ष दिए गए हैं, इन दोनों आंदोलनों के दो दो स्वतंत्रता सेनानियों के नाम लिखिए। बच्चों, इस प्रश्न में आपको क्या करना है, आपके सामने दो आंदोलन दिए गए हैं जिनके की वर्ष ऐसे सामने लिखे हुए हैं। आपको इन आंदोलनों में भाग लेने वाले दो दो क्रांतिकारियों का नाम लेना है। तो पहला है हमारा सन अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम, जिसे कि हम भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम कहते हैं। इसमें भाग लेने वाले दो स्वतंत्रता सेनानियों के नाम लिखने हैं। तो दो स्वतंत्रता सेनानी हैं महारानी लक्ष्मीबाई और दूसरे हैं हमारे मंगल पांडे। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला हमसे पूछा गया है सन 1942 की क्रांति के बारे में, के विद्रोह के बारे में, कि इसमें भाग लेने वाले दो क्रांतिकारी कौन से थे। तो बच्चों, इसमें भाग लेने वाले दो क्रांतिकारी हैं महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। बच्चों, अगला प्रश्न हमारा अनुमान और कल्पना पर आधारित है। देखते हैं क्या है इसमें। स्वतंत्र होने की लड़ाई कठपुतलियां कैसे लड़ी होंगी और स्वतंत्र होने के बाद स्वावलंबी होने के लिए क्या-क्या प्रयत्न किए होंगे। यदि उन्हें फिर से धागे में बांधकर नचाने के प्रयास हुए होंगे तब उन्होंने अपनी रक्षा किस तरह के उपाय से की होगी। बच्चों, यानी कि इस प्रश्न में जो आपसे उत्तर मांगा जा रहा है, उत्तर पूछा जा रहा है, वह उत्तर आपको आपके अनुमान के आधार पर देना है और अनुमान के आधार पर देने के लिए आपको कल्पना शक्ति का प्रयोग करना है। तो बच्चों, यह प्रश्न तो बहुत ही सरल है। इस प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है कि कठपुतलियों ने अपनी लड़ाई कैसे लड़ी होगी और लड़ाई लड़ने के लिए उन्होंने क्या-क्या प्रयत्न किए होंगे और हो सकता है कि बाद में उन्हें वापस धागों में बांधकर नचाने का प्रयास भी किया होगा और इस प्रयासों से उन्होंने अपनी रक्षा किस प्रकार की होगी। तो बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर हम इस तरह से देंगे। देखिए, स्वतंत्र होने के लिए कठपुतलियां लड़ाई आपस में मिलकर लड़ी होगी, यानी स्वतंत्र होने के लिए कठपुतलियों ने लड़ाई आपस में मिलकर लड़ी होगी, क्योंकि सबकी परेशानी एक जैसी थी और सबको एक जैसे धागों से स्वतंत्रता चाहिए थी। पहले सभी कठपुतलियों से विचार विमर्श किया गया होगा और स्वतंत्र होने के बाद स्वावलंबी बनने के लिए उन्होंने काफ़ी संघर्ष किया होगा। रहने, खाने, पीने, जीवन यापन की अन्य आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए दिन रात एक किया होगा। बच्चों देखिए, यदि फिर भी उन्हें धागे में बांधकर नचाने का प्रयास किया गया होता तो उन्होंने एकजुट होकर उसका विरोध किया होगा, क्योंकि गुलामी में सारे सुख होने के बावजूद आज़ाद रहना ही सबको अच्छा लगता है। उन्होंने सामूहिक प्रयास से ही शत्रुओं की हर चाल को नाकाम किया होगा। इस तरह उन्होंने अपनी आज़ादी कायम रखी होगी। बच्चों, चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। बच्चों, अगला प्रश्न हमारा भाषा की बात से है। भाषा की बात यानी कि व्याकरण से संबंधित प्रश्न। देखिए, कई बार जब दो शब्द आपस में जुड़ते हैं तो उनके मूल रूप में परिवर्तन हो जाता है। कठपुतली शब्द में भी इस प्रकार का सामान्य परिवर्तन हुआ है। जब काठ और पुतली दो शब्द एक साथ हुए, कठपुतली शब्द बन गया। इससे बोलने में सरलता आ गई। बच्चों, आपके सामने दो शब्द है, काठ और पुतली। काठ का अर्थ होता है लकड़ी, पुतली का अर्थ होता है पुतला, लकड़ी से बना हुआ पुतला, जिसे कि हम क्या कहते हैं, कठपुतली। जब इस काठ और पुतली दो शब्दों को हमने मिलाया तो क्या बना हमारा, कठपुतली। बच्चों, कठपुतली के उच्चारण में आपको बहुत सरलता लग रही होगी, बहुत सरसता लग रही होगी। तो बच्चों, ऐसे ही आपके सामने कुछ शब्द हैं जिनसे कि आपको शब्द बनाने हैं। जैसे कि जो काठ है, काठ से हमने बनाया है कठगुलाब और कठफोड़ा।
आपके सामने शब्द है हाथ, हत, सोना, सौन, मिट्टी, मट। इनसे आपको क्या करने हैं? शब्द बनाने हैं। तो बच्चों ये शब्द हम इस तरह से बनाएंगे। देखिए, हाथ और करघा, जब इन दोनों को मिलाएंगे तो क्या बनेगा? हथ करघा। बोलने में सरलता आ गई। देखिए, हाथ और कड़ी, हथ कड़ी। सौन और परी बन गया सौन परी। मिट्टी और कोड़ बन गया मट कोड़। मिट्टी और मैला बनाकर हमने क्या बना दिया? मट मैला। हाथ और गोला बन मिलकर क्या बना? हथ गोला। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कविता की भाषा में लय या तालमेल बनाने के लिए प्रचलित शब्दों और वाक्यों में बदलाव होता है। जैसे आगे पीछे अधिक प्रचलित शब्दों की जोड़ी है, लेकिन कविता में आगे पीछे का प्रयोग हुआ है। बच्चों, जो मूल शब्द है वह है आगे पीछे। आगे पीछे लिखा जाता है, लेकिन आपने कविता ध्यान से पढ़ी होगी तो आपने ध्यान दिया होगा कि कविता में जो शब्द आया है वह आया है पीछे आगे। यहाँ आगे का बोली से ये धागे से ध्वनि का तालमेल है। इस प्रकार के शब्दों की जोड़ियों में आप भी परिवर्तन कीजिए। आपको इस प्रश्न में क्या करना है, जैसे कि आपकी कविता में आगे पीछे की जगह पीछे आगे लिखा गया है, वैसे ही आपके सामने कुछ शब्द हैं जिन्हें कि आपको उल्टा करके लिखना है। जैसे कि दुबला पतला, दुबला पतला को अगर आप उल्टा करके लिखेंगे तो क्या लिखेंगे? पतला दुबला। इधर उधर, इधर उधर का आप लिखेंगे उधर इधर। ऊपर नीचे का आप क्या लिखेंगे? नीचे ऊपर। दाएं बाएं का आप क्या लिखेंगे? बाएं दाएं। गोरा काला का आप लिखेंगे काला गोरा। लाल पीला का आप क्या लिखेंगे? पीला लाल। तो बच्चों इस तरह से आप शब्द बदल सकते हैं। देखिए, पतला दुबला, इधर उधर, नीचे ऊपर, काला गोरा, बाएं दाएं, इधर उधर आदि। बच्चों, आज आपने मेरे साथ आपकी पाठ्यपुस्तक वसंत भाग दो के पाठ चार कठपुतली के अभ्यास प्रश्न किए। बच्चों, आपको ये प्रश्न और उनके उत्तर बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। अब आपको याद करने में बिल्कुल भी कठिनाई नहीं होगी। धन्यवाद बच्चों।